के वीडीयो आप देख रहा हूंगे तो फिर अगुरफतारों शुपाउंगा है आप YouTube चैनल में इस चक्र में रख देता हूं पिंव जब ये वीडियो आप दे sicher रहे हूं चवण­फितार देख रहे हैं तो फिर हमारी कि वीडियो नहीं अपरेशन हुआ तब से लेकर अब तक मैं कंटीनुसली आपको खबने दे रहा हूं। मैंने चार मरतबा अपनी नौकरी गवाई है। मुझे बहुत दफ़ा दंकिया दी गई है। बहुत दफ़ा खतरनाक नताइच के बारे में अगाह किया गया है। मैं मिलता भी रहा हूं लोगों से। और लोग इस तरह की जीवोगरीब चीज़े कहते भी रहे हैं। हर तरह की कोशिश की गई है। ये भी कहा गया कि आपके केसिज़ भी खतम हो जाते हैं। आपके मामलात को रिजॉल्व कर देते हैं। आपकी नौकरी का बंदूबस कर देते हैं। लेकिन इसके बदले में आप अपना मौकिफ तबदील कर लें। लेकर अब तक मैंने अप और भी यहारे के नदर को पहले गर के अंडर कौछ पहलें, कभी ड्रोन पहेच catches, कभी मेरा घर किराने के लिए मशीने भाई बेजु देते थे, तो मुझे पाकिस्तान से बाहिर जाना था और मैंने ज àने को प्रोग्राम फॉरी तोर पे कैंसल किया था ये सोचकर के पाकिस्तान में हालात कुछ बेतर हो जाएंगे तो उसके बाद मैं पाकिस्तान से बाहर जाओंगा लेकिन बजाए इसके के कवरिज करने दी जाती बजाए इसके के बात करने दी जाती पूरे पाकिस्तान में इंटरन कि मैं और मेरे साथी सिच्व शुर्शन को फेस कर रहे हैं लगा-तार मेरे घरमालों को हरासा किया गया है मेरे घर को दो मरतबा घेरा गया है और कोशिच की गई कि मुझे अर में छी चीजने से है और पाकिस्तान में सोशल मीडिया तो पहले ही बंद है तो ये आवाजें जो रह गई हैं उनको भी बंद कर दिया जाए और जो बोलने वाले का हक है वो चीन लिया जाए कि मैं बात करना चाहता हूं खबरे देना चाहता हूं और फिजिकली तो तो उसकी सजा तो मैं काटता हूं और लगातार काट रहा हूं पिछले एक साल से जिस किसम के हालात का सामना करना पड़ा है अल्ला ना करे किसी को ऐसे हालात का सामना करना पड़े एक बात मैं क्लियर कर दूँ कि सियासतदानों की वैसे तो मैंने थोड़ दिन पहले भी ये कह रहे हैं और सियास्टदान भी सहूलतकार बने हुएं और ये तो बड़ी पुरानी जिनको आपका नुक्ता नदर सूट नहीं कर रहा हुता है वो सियास्टदान आपको दिवार के साथ लगाना चाहता है लेकिन उसकी इतनी कपैसिटी होती ही नहीं है कि वो ये कर सके लेकिन जिस तरीके से आजकल establishment के और पीडियम की हुकूमत के तालुकात हैं तो ये ऐसा करने की capacity में आए हूँ है फिलहाल और मैं अपने मौके पे अभी भी कायम हूँ कि establishment अगर बीज में से निकल जाए तो ये लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं establishment अगर neutral हो तो ये लोग कुछ नहीं कर सकते हैं अब जरा आजाया मेरी गिरफतारी की वजा की तरफ तो मुझे जनाब गिरफतार कर लिया गया है सेयाल कोट एरपोर्ट से मैं उमान जा रहा था सेयाल कोट एरपोर्ट से और वो मैं इसलिए जा रहा था कि एक तो पाकिस्तान के अंदर वीडियो अपलोड करना हमारे लिए चैलेंज बन गया है पुलीस और मुख्तलिफ लोग जो हैं वो हमारे पीछे लगे हुए हैं और कुछ कानून नाफिस करने वाले ऐसे एदारे हैं जो यूनिफॉर्म में भी नहीं हैं वो भी हमारा पीछा कर रहे हैं तो कालकोट एरपूर्ट से उमान जाते हुए गिरफतार हो गया हूंगा और उसकी वज़ा यह है कि मैं बात करना चाहता हूं बोलना चाहता हूं हमने जब मशवरा किया मैंने अपनी टीम के मेंबर से बाकी दोस्तों से मशवरा किया और बहुत सारे लोगों ने मुझे मशवर के लिए आपका बोलते रहना जरूरी है और अगर पाकिस्तान में इसी तरह इंटरनेट बंद रहता है या गिरफतार कर लिया जाता है तो फिर आप बोल नहीं पाएंगे और इसके बाद प्रोपेगंडा किया जाएगा कि शायद मैं गिरफतारी आवाइड करने के लिए प करेंगे तो उसके बाद फिर मुझे गिरफतार किया गया था और मैंने किसी किसम की मुझामत नहीं की थी बलके मैं बहुत कॉपरेट करके उनके साथ चला गया था यह एफई वाले आपको गवाई दें और इसके लावा जब पुलीस मुझे गिरफतार करने आई तो उस करता हूं कि आपने बड़ी दलेडी से और मरदानगी से अपने गिरफतारी दिये हमें डर था कि आपनी गाड़ी को लॉक कर लेगे मेरी गाड़ी जो है वो आर्मड गाड़ी थी अगर मैं इसको लॉक कर लेता तो फिर वो मुझे उसमें से बाहर नहीं निकाल सकते थे उन है कि मेरे मुलक का फैसला मेरे मुलक के अवाम करेंगे तैईस करोड लोगों का फैसला बंद कमरों के अंदर बैटे हुए चंद दमाग नहीं कर सकते वो दमाग कितने भी जहीन हो वो तैईस करोड लोगों की इजतमाई दानिश का मुकाबला नहीं कर सकते लेहाद पाकिस्ता से बाहर गये थे, वो भी सिर्फ गिरफतारी अवाइड करना चाहते थे, ताकि उनकी आवाज बंद ना हो, और वो अपनी बात करते रहे हैं, आपको याद होगा उनकी शहादत वाले दिन, सीनियर आफिसर्स ने प्रेस कांफरस की थी, डी जी आईस पी आर ने और डी जी ऐसा नहीं बोला, जिस पर ये कानूनी तोर पे मेरे खिलाफ कारवाई करें, मैंने जो बात की कानून और आईन के दाएरे के अंदर रह कर गी है, मेरी बात किसी को पसंद आये, किसी को ना आये, कल तक मेरी बात कुछ लोगों को सूट करती थी, आज कुछ और लोगों को हो सकता है कल मेरी बात पाकिस्तान तहरी के इनसाफ को भी सूट ना करें, और वो मेरे से नराद हो जाएं, ये चलता रहता है, लेकिन सहाफियों को बोलने का हक रहना चाहिए, मैंने थोड़ा रसा पहले एक तक्रीड करते हो भी यही कहा था, कि ये आग आग आप सब के घर तक पहुंचेगी, मेरे घर तक पहुंची है, हमारा जीना हराम किया हुआ है, हम दर्बदर हुए हैं, सिर्फ मैं नहीं मेरी फैमली भी, और हालात यहां पर पहुंचे हुए कि मुझे पाकिस्तान छोड़कर जाना पढ़ रहा था, जिस वक्त मुझे गिरफ़तार किया हु और याद रखिएगा, मैं पाकिस्तान से तीन मरत्मा पहले भी बाहर गया हुँ, अभी उम्रा गर के आया हुँ, मुझे अल्हम्दुल्ला, मुझे सारी फैमली कह रही थी कि पाकिस्तान वापस मत आओ, मैं वापस आया